हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के Periodic Assessment सेकंड को सॉल्व करेंगे, जो कि अगस्त मंथ के लिए है। तो स्टार्ट करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं जिन्हें आपको फिल करना है। यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं जिसमें से सही वर्ड को आपको चूज करना है और इसमें फिल करना है। First is if ever you want to giggle and, यदि आप कभी हंसना चाहें और क्या करना चाहें, तो यहाँ पर ऑप्शन है साउट एंड राइट। यदि आप कभी साउट करना चाहें, चिल्लाना चाहें या फिर हंसना चाहें तो आप अपने आप को मिरर में देख सकते हैं, इट मीन्स अपनी नोज को देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या वर्ड होगा? साउट। नेक्स्ट है the rhyming word for sun is. Sun word के लिए राइमिंग वर्ड कौन सा होगा? सन होगा या फिर स्टार? तो सेम साउंड किसकी है सन के साथ? रन की। तो यहाँ पर लिखेंगे रन। नेक्स्ट है Anita a letter to her father. Anita अपने पिताजी के लिए लेटर क्या करती है? डांस करती है या फिर राइट करती है? तो राइट करती है, इट मीन्स लिखती है। तो यहाँ पर लिखेंगे राइट्स। नेक्स्ट है I looked in the mirror, मैंने शीशे में देखा, एंड लुक्ड एट माई, और मैंने और क्या देखा? हर्ट को अपने को या फिर नोज को? तो मैंने जब शीशे में देखा तो अपनी नोज को देखा, इट मीन्स नाक को देखा। तो यहाँ पर लिखेंगे हम नोज। अब है question number two, write T for true and F for false. आपको सही के लिए ट्रू लिखना है और गलत के लिए फॉल्स लिखना है। First one is the magician granted five wishes to the little fir tree. Magician ने लिटिल फिर ट्री यानी कि देवदार के छोटे पेड़ को उसकी चार इच्छाओं को पूरी करने के लिए कहा था, ना कि पांच इच्छाओं को। तो यहाँ पर फॉल्स आएगा, यहाँ फॉल्स लिखेंगे। नेक्स्ट है we use our nose to smell things. हम अपनी नोज का इस्तेमाल चीज़ों को सूंघने के लिए करते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट है the fir tree wanted diamond leaves. जो देवदार का पेड़ था वो डायमंड हीरे की पत्तियां चाहता था, तो गलत है ये, उसने गोल्ड की और ग्लास की पत्तियां मांगी थी, पहले ग्रीन लीव्स मांगी थी, लेकिन लास्ट में उसने अपनी ही जो निडल लाइक लीव्स थी उनको मांग लिया था। तो यहाँ पर ये फॉल्स है, उसने डायमंड लीव्स नहीं मांगी थी, तो यहाँ पर फॉल्स लिखेंगे। नेक्स्ट है the nose looked like a scooter to the girl. लड़की को अपनी नाक जो है वो एक स्कूटर की तरह लगी, तो बिल्कुल गलत है, उसे अपनी जो नोज थी वो बिल्कुल फनीएस्ट थिंग लगी, यानी कि सबसे ज़्यादा विचित्र चीज़ लगी, सबसे मज़ेदार चीज़ लगी, तो यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स, ये गलत है। अब है question number three, match the following rhyming words. यहाँ पर आपको राइमिंग वर्ड्स को मैच करना है। फर्स्ट वर्ड है पिन, पिन का राइमिंग वर्ड है विन, तो यहाँ पर विन वर्ड के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है पॉप, पॉप का राइमिंग वर्ड है स्टॉप, तो यहाँ पर स्टॉप वर्ड के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है बुक, बुक का राइमिंग वर्ड है हुक, तो हुक वर्ड के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है बैट, बैट वर्ड का राइमिंग वर्ड है कैट, तो यहाँ पर कैट वर्ड है, यहाँ पर इसके साथ मैच कर देंगे।
Now name the emotions shown in the picture given below. यहाँ पर नीचे कुछ पिक्चर दी गई हैं, तो इनमें जो इमोशंस दिखाए गए हैं फेस के थ्रू, तो आप इन इमोशंस के नाम लिखेंगे। तो फर्स्ट पिक्चर में जो फेस है वो कैसा है, खुश है, हैप्पी है, तो यहाँ लिखेंगे हैप्पी। सेकंड पिक्चर में ये सैड है, दुखी है, तो यहाँ लिखेंगे sad. Now question number fifth, short answers. यहाँ पर आपको आंसर देने हैं शॉर्ट में, ना कि लॉन्ग में। क्वेश्चन है rewrite the sentence with proper punctuation marks. यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं जो कि विदाउट पंचुएशन है, तो आपको यहाँ पर इन सेंटेंसेस में पंचुएशन मार्क करनी है और इन्हें रीराइट यानी कि दोबारा लिखना है। फर्स्ट है I like apple, mango and banana. तो यहाँ पर एप्पल के बाद कोमा यूज करेंगे, मैंगो एंड बनाना और यहाँ पर फुल स्टॉप। तो यहाँ पर लिखेंगे I like apple comma mango and banana और उसके बाद लगा देंगे फुल स्टॉप। नेक्स्ट है write the names of any two sense organ of our body. आपको जो है अपने शरीर के कोई भी दो सेंस ऑर्गन के नाम लिखने हैं, यानी कि ज्ञानेंद्रियों के नाम लिखने हैं। तो हमारी सेंस ऑर्गन कौन-कौन से होते हैं? आईज आंखें, ईयर्स कान, नोज नाक, टंग जीभ, स्किन त्वचा। तो आप कोई से भी दो सेंस ऑर्गन के नाम लिख सकते हैं। Now question number 3, what kind of leaves did the fir tree have? जो फिर ट्री था, देवदार का पेड़, उसकी किस प्रकार की पत्तियां थीं? तो कैसी थी? The fir tree had needle like leaves. Fir tree की सुई की तरह पत्तियां थीं। तो इस तरीके से आपका ये Periodic Assessment कंप्लीट होता है। आप इसे अच्छे से कंप्लीट करेंगे और अपने टीचर से चेक कराएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Assessment के साथ। If you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.